हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, अगर आप लोग फ्रेश कैंडिडेट होंगे या फिर रिन्यू कैंडिडेट होंगे और आप लोग किसी भी क्लास में स्टडी करते होंगे, आप किसी भी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, OBC, SC, ST, general, minority, तो यहाँ पे हम आपको जो है आपके स्टेटस के बारे में बताने वाले हैं। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का जो स्टेटस है, स्टेटस शो होना स्टार्ट हो गया है और बहुत सारे बच्चों में स्टेटस शो हो रहा है, बट वहां पे कुछ न कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि सत्यापित नहीं किया गया है, पेंडिंग है, सत्र 2022-23 वाला उनका जो स्टेटस है शो कर रहा है, उसका रीजन क्या है, कब तक सही होगा, जिनका नहीं शो कर रहा है उनका कब तक शो होने के चांसेस है, सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि फॉर्म अग्रसारण के समय शिक्षण संस्था स्तर पर आवेदन पत्र की स्थिति। अब बहुत सारे बच्चे जो है इसको लेके परेशान है कि सर हमारा जो स्टेटस तो शो कर रहा है बट वहां पे सत्र 2022-23 लिखा हुआ आ रहा है, क्या ये रीजन गलत है, क्या इसको शो होना क्या कोई मतलब खतरे का संकेत है? तो मैं आपको बता दूं, देखिए अभी यहाँ पे सत्र 2022-23 वाला रीजन शो कर रहा है तो उसको लेके आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये आने वाले समय में वन वीक, टू वीक या फिर थ्री वीक के अंदर अंदर इसको जो है सही कर दिया जाएगा और आपका जो है यहाँ पे सत्र 2023 और 24 लिखा हुआ आ जाएगा। और ये कब से शो होगा, यहाँ पे मतलब 20 जनवरी के बाद ये जो है आपका स्टेटस यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जिन भी छात्र का स्टेटस शो हो रहा है और उसके बावजूद भी वहां पे सत्र 2022-23 लिखा हुआ आ रहा है तो उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ये आने वाले वन, वन वीक या फिर टू वीक के अंदर अंदर इसको सही कर दिया जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जहां पे उनके स्टेटस में पेंडिंग एट इंस्टीट्यूट लेवल वाला ऑप्शन आ रहा है, तो उन, मतलब उनका ये कंफ्यूजन है कि सर अभी तो मेरा स्टेटस है पेंडिंग है, इसका मतलब क्या है। देखिए आप लोगों ने फॉर्म भर दिया, फॉर्म भर के आप लोगों ने फाइनल सबमिट कर दिया है, सबमिट करने के बाद आप लोग जो है अपने फॉर्म को कॉलेज पे जमा कर दिए, बट अभी तक कॉलेज वालों ने आपके फॉर्म को फॉरवर्ड नहीं किया है और ना ही रिसीव किया है, इसका मतलब है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कॉलेज वाले क्या करते हैं, अभी बहुत सारे बच्चों का पेंडिंग शो हो रहा होगा तो कॉलेज वाले क्या करते हैं, जैसे एक एक लोग का फॉर्म फॉरवर्ड नहीं करते हैं, वो लोग क्या सोचते हैं कि हमको जैसे एक बार पांच फॉर्म, दस फॉर्म, बीस फॉर्म इकट्ठा मिल जाए ताकि हम एक ही बार बैठ के सारे बच्चों का फॉर्म जो है यहाँ पे फॉरवर्ड कर दे। तो आप लोग इसको लेकर परेशान मत होइए कि आपका स्टेटस जो है पेंडिंग है, आपका जो स्टेटस है पंद्रह जनवरी तक मतलब यहाँ पे जो है फॉरवर्ड शो करना चाहिए, ओके। तो आप लोग जो है अपना स्टेटस कंटिन्यूअस चेक करते रहिए। अगर यहाँ पे 15 जनवरी 2024 तक या फिर उससे पहले पहले अभी भी पेंडिंग शो हो रहा है तो आपको एक बार कॉलेज में बात कर लेना, उनसे बोलना कि अभी हमारा फॉर्म जो है फॉरवर्ड नहीं किया गया है, उसको जल्द से जल्द फॉरवर्ड कर दीजिए। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सत्र 2023 लिखा हुआ है, ये फॉर्म जो है फाइनल सबमिट भी हो चुका है और हार्ड कॉपी भी यहाँ पे निकल चुका है। मैं इसको क्यों दिखा रहा हूँ, मैं स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आता हूँ।
तो फ्रेंड यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने के बावजूद भी यहाँ पे सत्र 2022-23 ही लिखा हुआ आ रहा है। मैं आपको इसलिए उसको दिखाया हूँ ताकि आप लोग के अंदर डाउट ना रहे कि सर कहीं 2022-23 वाला स्टेटस तो नहीं दिखा रहे हैं, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा के यहाँ पे कंफर्मेशन दे रहा हूँ। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने इसके पहले दिखाया पेंडिंग था। जब आप लोग का फॉर्म यहाँ पे कॉलेज लेवल से फॉरवर्ड किया जाएगा तो फॉरवर्ड बाय इंस्टीट्यूट लिखा आएगा और यहाँ पे आपका जो बेसिक डिटेल है यहाँ पे शो होने लगा, आपका अटेंडेंस परसेंटेज भी यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे बाकी जिनको नहीं पता है स्टेटस कैसे देखना है, अभी हम थोड़े देर के बाद आपको बता देंगे कैसे आप लोग जो है अपना स्टेटस देख पाएंगे। बाकी फ्रेंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि सत्यापित नहीं किया गया है, ठीक है। इसको लेके बहुत ज्यादा बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर आप मतलब बता दीजिए कि हमारे में तो सत्यापित नहीं किया गया है, इसका रीजन क्या है, ये क्यों शो हो रहा है ऐसे। तो मैं आपको बता दूं, जब आप लोग अपना फॉर्म भरते हैं तो फॉर्म आप लोग जब जमा करते हैं तो सबसे पहले आपका फॉर्म जो है यूनिवर्सिटी लेवल से वेरीफाई होता है। जब यूनिवर्सिटी वेरीफाई करती है उसके बाद सेकंड जो है आपका फॉर्म एनआईसी के पास जाता है। तो एनआईसी के पास जब आपका फॉर्म जाएगा, एनआईसी जब आपके फॉर्म को जांच करेगी, उसके बाद यहाँ पे सत्यापित किया गया है या फिर सत्यापित नहीं किया गया है वाला रीजन होगा। तो जिन भी छात्रों में अभी सत्यापित नहीं किया गया उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जब भी आपका फॉर्म जो है एनआईसी के पास जाएगी, जब ये जांच कर लेगी तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है सत्यापित किया जाएगा। तो अभी इसका मतलब यह है कि आप लोग का फॉर्म जो है एनआईसी के पास नहीं गई है, तो इसको लेकर भी कोई छात्र परेशान मत हो। तो बाकी फ्रेंड यहाँ पे आपको हम बताने वाले हैं कैसे आप लोग जो है अपना स्टेटस देख पाएंगे। आपको सर्वप्रथम जो है UP Scholarship के ऑफिशियल होम पेज पे चले जाना है। वहां पे जैसे आप लोग अपने फॉर्म को लॉगिन करते हैं, लॉगिन करके इस वाले होम पेज पे आ जाएंगे। बाकी जितने भी छात्र अपना फॉर्म अप्लाई किए होंगे या फिर करवाए होंगे सबको पता होगा कैसे हम जो है अपने होम पेज पे आएंगे। जब आप लोग अपने होम पेज पे आएंगे लॉगिन करके तो यहाँ पे आपको जो है बेसिक डिटेल शो करेगा और आपको जो है यहाँ पे स्टेटस शो करेगा कि आपका जो है स्टेप कहाँ तक कंप्लीट हुआ है। तो सभी छात्रों ने अपना संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करे तक वाला जो ऑप्शन है कंप्लीट कर लिया होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सत्र 2023 वाला ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद जस्ट आप लोग जब स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आएंगे, ओके, जब नीचे आएंगे तो आने के बाद यहाँ पे जो है आपका स्टेटस शो होने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि सत्र 2023-24 और यहाँ पे स्टेटस जो है पेंडिंग एट इंस्टीट्यूट वाला ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहा है। ओके, एक तो पहला तरीका यह है कि यहाँ पे शो होगा। ओके, अब सेकंड ऑप्शन क्या है, कैसे अगर जिन भी छात्रों का ऐसे नहीं शो कर रहा है, यहाँ पे बेसिक डिटेल के नीचे वाले ऑप्शन पे नहीं आ रहा है, उनको क्या करना है उसके बारे में आपको बता दे रहे हैं। जैसे आप लोग को यहाँ पे पता होगा लिखा है कि संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करें, तो सबसे सबसे पहले आपको क्या करना है, संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करे पे आपको क्लिक कर लेना है। तो फ्रेंड प्रिंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जब आप जो, मतलब आप जो है यहाँ पे लास्ट वाले पेज पे आएंगे, आपको हम लास्ट पेज दिखा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ना कि आपका जो यहाँ पे कॉलेज में जमा करने के लिए टिक मांगा जाता है कि आपने क्या क्या संलग्न किया हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये शो होगा। उसके जस्ट नीचे आप लोग आएंगे तो यहाँ पे आपका जो स्टेटस है स्टेटस शो होना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए सत्र 2023-24 वाला यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा है और यहाँ पे डेट जो है 5/1/2024 हो रहा है। इनका फॉर्म जो है 5/1/2024 को फॉरवर्ड कर दिया गया है। यहाँ पे इनका बेसिक डिटेल है, इन्होंने कितना मार्क पाया है, कितने मार्क था, कितना इनका अटेंडेंस परसेंटेज था, ये सब शो होना स्टार्ट हो जाएगा। मैंने आपको बता दिया है कैसे आप लोग जो है अपना स्टेटस देख पाएंगे। अगर बहुत सारे छात्रों में स्टेटस शो हो रहा है, चाहे वो फ्रेश होंगे चाहे वो रिन्यूअल होंगे, बट यहाँ पे अगर आप लोग post matric other than inter के कैंडिडेट हैं, यानी ग्यारह बारह के छोड़ के आप लोग स्टडी कर रहे होंगे, UG PG diploma B pharma D pharma, मतलब एवरीथिंग किसी भी कोर्स में स्टडी कर रहे होंगे, तो बहुत सारे छात्र में जो अभी स्टेटस है शो नहीं हो रहा है, तो आप लोग उसको देख के परेशान मत होइएगा कि सर आप जो स्टेटस दिखाए हैं आप में तो शो हो रहा है बट हमारे में शो नहीं हो रहा। आपको इसको लेकर परेशान नहीं होना है। ये धीरे धीरे करके वन डे मतलब one day two day three day मतलब ऐसे ऐसे करके आप बच्चों का जो स्टेटस है ये विजुअल हो रहा है। ओके, तो आपको परेशान नहीं होना है जिनका शो नहीं होगा। बाकी जिनका शो हो रहा है वो लोग अपना मतलब देख के अपना रिलैक्स कर लें। अगर देखने के बाद आपको कुछ डाउट लग रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और जिनका अभी तक स्टेटस शो नहीं हो रहा है, अगर उनको कुछ डाउट है, कुछ प्रॉब्लम है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है। बाकी फ्रेंड मैंने आपको स्टेटस से रिलेटेड पूरी जानकारी बता दी है। अगर आपको यहाँ पे कंप्लीट स्टेटस चाहिए जो मतलब समाज कल्याण विभाग द्वारा जारी होता है, जहां पे आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, वेरीफाई हुआ है, पेंडिंग है, क्या है, उसको देखने के लिए आपको जो है 20 जनवरी 2024 तक का वेट करना है। कंप्लीट जो स्टेटस है 20 जनवरी 2024 के बाद शो होगी। और सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा, जो भी नोटिस जो भी न्यूज आती है UP Scholarship से रिलेटेड आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आपको हमने बता दिया है कैसे आपको स्टेटस देखना है, कैसे स्टेटस होगा। अगर इसके अलावा कोई डाउट हो या फिर इसको मतलब इससे रिलेटेड भी कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you and keep watching.